हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru channel. दोस्तों आज का दो तीन सवाल है जो आप ही से जो लोग कमेंट करके पूछे हुए हैं। पहला सवाल है कि बकरी का पेशाब क्यों रुक जाता है। दूसरा है कि Sarso ka tel कब पिलाएं। तीसरा आपको है क्या जो दलहनी खाना जो है वो आप खिला सकते हैं या नहीं, जिस राज्य में जो दलहनी यानी दाल का जो भूसा हो वो खिला सकते हैं कि नहीं। आइए इसी विषय में हम आपसे बात करेंगे। इससे पहले अगर इस चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो जल्दी subscribe कर लीजिए और beal icon को भी दबा दीजिएगा। और अगर आपका वीडियो अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। पहला जो है चर्बी, यानी जब बकरी पेशाब रुक जाता है तो दो कारण से होता है, या तो चर्बी बढ़ गया हो या फिर पथरी, यानी जो पत्थर होते हैं छोटे छोटे वो आ गए हो पेशाब के रास्ता, तो उससे प्रॉब्लम होता है, इसलिए पेशाब रुक जाता है। होता क्या है कि जब खास करके उस बकरी को होता है जो हम लोग बड़े करते हैं, जो एक साल डेढ़ साल दो साल का जो हम करते हैं, उसमें ज़्यादा ये देखा गया है, क्योंकि उसमें ज़्यादा चर्बी हो जाती है। और कारण ये चर्बी होने का है कि हम लोग ज़्यादा खिलाते हैं, नमक ज़्यादा दे देते हैं खाने के लिए, क्योंकि टेस्ट मिलेगा वो बकरी खाएगा। बकरी एक ऐसा चीज़ है कि वो खाती रहेगी, जितना दीजिए वो खाती रहेगी, मुंह बंद होने वाला नहीं है। इसलिए आप जो उसका खुराक हुआ इतना उसको उतना खिलाए, क्योंकि उसके बाद वो जुगाड़ करने के लिए भी उसका Free होना चाहिए। एनी टाइम आप खाना नहीं देते रहे। और खास करके दाना और नमक से ज़्यादा चर्बी भी बढ़ता है, उसके बाद पथरी बढ़ता है। पत्थरी का होता है छोटा छोटा कण होता है, उससे ये होता है कि आप ज़्यादा खाना दीजिएगा तो मैग्नीशियम, कैल्शियम और लौन जो भी है तो, तो वो बढ़ जाता है, इससे वो पेशाब रुकने का खतरा रहता है। तो आप लिमिट से खाना खिलाइए। उसके बाद है कि आप दलहनी खाना, हाँ जो आपके एरिया में दलहनी हो आप खिला सकते हैं, जो या मूंग का हो या फिर आपका सरसों का हो या जो बकरी खाए उसको आप खिला सकते हैं, कोई उससे प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद है आपका कि Sarso ka tel कब पिलाएं। Sarso ka tel आप दो से तीन महीना पर पिला सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच एम एल, पाँच एम एल से ज़्यादा आप Sarso ka tel ना पिलाएं। और अब आप दो से तीन महीना पे आप उसको पिला सकते हैं Sarso ka tel. और अपने बकरी को डिवार्मिंग जरूर कराएं। ओके दोस्तों।